विज्डम जास में आपका स्वागत है मेरा नाम सायद गोरी महमद और मैं करेंट आफार्स का फैकल्टी हूँ अभी इंपॉर्टेंट जीके और करेंट आफार्स का डिसकर्शन करने वाला हूं आप इस डिसकर्शन में ध्यान से भाग लीजिएगा एंटी है वी ड्रक्स जैसे कि अभी हम कोविज नाइटीन जो डिसीज का विक्टिम हो गया भारत अब भारत में हेज़य वी के खिलाफ जो ढेटि बयोटिक की इस्तिमाल कर रहे थे एंटी हेज वी ड्रक्स वो हेज एज ड्रक्स की इस्तिमाल कोवीड-19 की की जो डिसीज के खिलाफ इस्तिमाल कर रहे हैं, अब देखिए, HIV के जो ड्रक्स थे, अंटी-HIV ड्रक्स वो COVID-19 के लिए इस्तिमाल करना भारत में शुरू किया, इस्तिमाल कर रहे हैं, वो तो देख है, इंडिया, इंडिया for the first time used, अब medicines के बारे में हम जानते हैं, यहां से भी सवाल बन सकता है, लोपिनवीर और रिटोनवीर जो एंटी-HIV ड्रक्स माने जाता है, और लोपिनवीर, रिटोनवीर, जो दो ड्रक्स है, जो HIV ट्रीटमेंट में इस्तिमाल करते हैं, लोपिनवीर और रिटोनवीर, यह जो लोपिनवीर और रिटोनवीर, यह दो ड्रक्स की इस्तिमाल COVID-19 क इलाज में हो रहा है, right, combination to treat Italian patients in India, अब किसके treatment में इस्तिमाल किया, जैसे कि Italian patients जो भारत में फस चुके हैं, और ये COVID-19 के विक्टिम है, और ये COVID-19 के विक्टिम्स को ये treatment किया गया, anti-HIV, drugs की इस्तिमाल किया गया, इसमें दो ड्रक्स है, एक हो गया लिपुनिवीर और दूसरा हो गया, रिटोनिवीर, और ये दो ड्रक्स की इस्तिमाल, successfully हो रहा है, इस्तिमाल किया जा रहा है, right, the couple were on tour to India and are currently being treated in जैपूर, जैसा कि जैपूर में इनका जो इलाज जारी है, इलाज treatment हो रहा है, कोर्स हो रहा है, ये दो भी इटालियन है, और दो इटालियन भारत को टूर आयत है, the Indian Council of Medical Research, ICMR कहते है, the Indian Council of Medical Research, Indian Council of Medical Research के अंडर लगभग 52 लाप्स है, जो universal screens रखा गया, जो भारत को कोई भी आए, उनको ये जो COVID-19 का जो disease है, उसका detect किया जाए, और उसका trace किया जाए, इसलिए Indian Council of Medical Research के बहुत सारे लाप्स काम कर रहे है, भारत में, जैसा कि पूने में बहुत सारे लाप्स है, और पूने में Institute of Virology है, उसी तरह Indian Council of Medical Research has been authorized to research COVID-19 drugs, अब जैसा कि ये ICMR, Indian Council of Medical Research, ये ये ड्रक्स को research करने में, इसको आतरेश दिया गया है, आलसो दा कौनसल है बहुत सारे जाए, और आपरोड तो यूस्ट आपोववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववव on first line drugs, these medicines are manufactured in India mainly for export purposes, they are exported to African countries, अब देखिये, जित्ते भी HIV positive patients है, वो positive patients को 70% first line drugs की इस्थिमाल कर रहा है, इंडिया में, ये first line drugs को ही export कर रहा है, African countries को, भारत से, भारत से first line drugs को export हो रहा है, 70% HIV patients first line drugs की इस्थिमाल कर रहा है, देखते हैं, first line drug क्या होता है, और second line drugs क्या होता है, what are first line and second line drugs, the first line drugs are of minimum dosages and are given to patient during the initial stages of a treatment, जैसा कि एक बीमारी के जो पहिले दाशा होता है, शुरुआद होता है, initial stage of the treatment, जैसा कि शुरू में उनकी चिकच्चा होती है, जब उनको क्या दिया जाता है, the second line drugs are prescribed when the first line drugs are not responding, जब कि first line drugs जो होते है, और जिसका power कम होता है, और जब कि ये first line drugs सही प्रभावित नहीं कर रहे हैं, सही काम नहीं कर रहे हैं, तब second line drugs की इस्तिमाल होता है, the second line drugs have higher side effects than first line drugs, जैसा कि ये second line drugs में जो side effects ज्यादा होते हैं, the second line drugs की इस्तिमाल करने से क्या होता है, side effects ज्यादा होते हैं, धन्यवाद दोस्तों, आज के हमारे जो जी के करन्ट अफार्श डिसकर्शन में आप भाग लिए, और हमारे जो चांचा है, वह आप सुन लिए, भहुत भहुत शुक्रिया, धन्यवाद हमारे वीडियो को आप करें लिए रिए वह को आप लिए रिए